Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और हर एक पेज से इंपॉर्टेंट जो भी UPSC प्रीलिम्स के लिए होता है, मेंस के लिए होता है, उसको डिस्कस करते हैं। और दूसरा जितना भी डिस्कशन होता है वो नोट्स के फॉर्म में होता है, राइट। तो सबसे पहला सेक्शन क्या रहता है कि ओवरऑल न्यूज़पेपर को देख लेना। सबसे पहले cyclone Yaas, army navy deploy हुई, okay. Cyclone Yaas, naming of cyclone आज बता दूंगा पूरा। आईटी रूल्स पूरा बता दूंगा कि फेसबुक पे क्या चल रहा है, व्हाट्सएप पे क्या चल रहा है, 26 तारीख तक क्या था। और यहाँ का एक सेक्शन 79 है, आज आईटी एक्ट के सभी सेक्शन करेंगे जो UPSC प्रीलिम्स और मेंस में पूछे जा सकते हैं। आरटीपीसीआर, रैपिड एंटीजन टेस्ट के बारे में, आईसीएमआर के बारे में जानेंगे डिटेल में। ब्लैक फंगस के केसेस डिक्लाइन होने वाले हैं 7 से 10, एक्सपर्ट का ये मानना है, राइट। एडिटोरियल जानेंगे, वही आईटी रूल्स के बेसिस पर यहाँ पर क्वेश्चन है, पूरा डिटेल में जानेंगे। आज ये वाला आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, one state solution the way forward in Palestine. Israel और पैलेस्टीन की हिस्ट्री बताऊंगा, फिर इंडिया इसराइल के बारे में बताऊंगा और इंडिया पैलेस्टाइन के बारे में बताऊंगा, ठीक है। क्यों इसराइल और पैलेस्टाइन दोनों को ही भारत को सपोर्ट करना पड़ेगा, ये पूरा डिटेल में डिस्कशन होगा यूपी, UPSC मेंस के बेसिस पर। म्यूकोरमाइकोसिस क्या क्या थ्रेट हैं, कैसे जाता है, प्रीलिम्स के बेसिस पर जानेंगे, ऑनलाइन क्लासेस के बारे में जानेंगे, राइट। यूरोपियन यूनियन और बहुत सारे ऐसे देश हैं जो बेलारूस पर अभी सैंक्शंस लगाने वाला है, क्योंकि बेलारूस ने आप कह सकते हो हाईजैकिंग की, राइट, एक सिर्फ एक जर्नलिस्ट को पकड़ने के लिए। ये क्या मुद्दा है इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। फिर ऐसे ही कुछ बिजनेस न्यूज़ के साथ अपना न्यूज़पेपर ख़त्म करेंगे। बट विदाउट मूविंग फर्दर देखिए, अगर आप सोशल मीडिया से कट भी हैं तो अगर आप टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे तो UPSC के लिए बहुत सारे जेन्युइन स्टडी मटेरियल वाले चैनल आपको मिल जाएंगे। उनमें से एक चैनल है at the rate chat section में जाना है, at the rate P R publication search करना है और आपको मिल जाएगा। तो ऑलरेडी 5000 जो यूज़र्स हैं हमसे जुड़े हुए हैं और डेली के जो नोट्स का बेनिफिट लेते हैं। कल मैं करा नहीं पाया था किसी वजह से, मुझे कहीं जाना था, प्रोजेक्ट का काम था, तो उसके बेसिस पर हमने कल यहाँ पर नोट्स शेयर कर दिए थे, जो फ्री, फ्री ग्रुप होता है, तो जो पेड ग्रुप होता है उसके नोट्स फ्री ग्रुप में यहाँ पर शेयर कर देते थे, ठीक है, कर दिए थे। आप लोग यहाँ से देख सकते हो कि किस तरह से डेली के बेसिस पे यहाँ पर दूसरे भी करंट अफेयर आंसर राइटिंग भी भेजी जाती है, Monday to Friday answer writing की जाती है इसी ग्रुप में, राइट। बट अगर आप चाहते हैं pr publication के साथ साथ अपनी UPSC जर्नी को कंप्लीट करना तो yearly plan ज्वाइन कर सकते हैं 499 रुपीज़ का, जिसमें पूरे एक साल तक The Hindu के नोट्स मिलेंगे, answer writing Monday to Friday करवाई जाएगी, चेक की जाएगी, दूसरे पेड यूज़र की आप आंसर राइटिंग देख भी सकते हैं, सिक्स टू ट्वेल्थ नोट्स दिए जाएंगे। बट अगर आप डेडिकेटेड एस्पिरेंट हैं, एनसीईआरटी भी कर रहे हैं, रिवाइज भी करना चाह रहे हैं, तो सभी सब्जेक्ट के six to twelfth chapter wise MCQ आपको मिलेंगे। प्रीलिम्स का सेकंड पेपर CSAT की आपको 16 वीडियोस मिलेंगे, प्राइवेट वीडियोस प्लस पीडीएफ मिलेंगे।
कंप्लीट तीनों प्लान एक साथ लेते हैं तो नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का अवेल कर पाएंगे और ये लाइफ टाइम है, ठीक है। Test series CSAT life time है। लेना कैसे है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। तो नियरली 1500 प्लस स्टूडेंट, जेन्युइन स्टूडेंट्स हमसे जुड़े हुए हैं पिछले एक साल से, राइट। नाउ जो कल का छोटा था उसकी कसर आज निकाल देंगे, डेढ़ घंटे का लेक्चर भी होगा तो बनाएंगे, राइट। देखिए ओवर तेरह लाख इवैक्यूएट कर दिए गए हैं साइक्लोन यास के आने से। साइक्लोन यास अंडमान सी से इमर्ज होके आया, अब उड़ीसा कोस्ट और वेस्ट बंगाल कोस्ट को हिट करने वाला है। आज है 26 मई। साइक्लोन की स्पीड है कुछ 165 किलोमीटर पर आवर के बेसिस पे, तो इसको वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म में रखा गया है। दूसरा, अभी हमारी जो आर्मी है, नेवी है, वो वेस्ट बंगाल में अभी डिप्लॉय है। नेवी अपनी कोस्ट गार्ड के साथ बहुत सारे जो लोगों को इवैक्यूएट करने में हेल्प कर रही है, राइट। तो यहाँ पर ये पूरा देखने को मिल जाएगा। विंड स्पीड 165 किलोमीटर पर आवर है, राइट। देखिए अभी मैं साइक्लोन जो यास है उसकी प्रेजेंट सिचुएशन आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखो अभी जो ये उड़ीसा वाला पार्ट है, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल वाला पार्ट है, उसमें बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम सीवियर आया हुआ है। यहाँ पर आपको विंड स्पीड भी देखने को मिल रही है कहाँ पर है, और ये अभी झारखंड तक पहुँच रहा है। देखो झारखंड में लो प्रेशर एरिया बन रहा है यहाँ पर, पर अभी यहाँ तक उड़ीसा और वेस्ट बंगाल को ये हिट करने वाला है, तभी तो तेरह लाख लोगों को यहाँ से इवैक्यूएट कराया गया, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप भी जूम अर्थ का यूज़ कर सकते हैं। जूम अर्थ फ्री की सर्विस है, पूरा कहाँ पर कहाँ पर कितने, कहाँ से विंड स्पीड जा रही है, कहाँ से कहाँ विंड फ्लो हो रही है वो देख सकते हैं, और रिसेंट कंडीशन देख सकते हैं साइक्लोन यास की, ठीक है। ये देखो यहाँ पर कितना ज़्यादा एक्सट्रीम कंडीशन हुआ है, 165 किलोमीटर पर आवर की स्पीड यहाँ पर देखने को मिल रही है, रेड पूरा यहाँ पर दिखाया हुआ है, ओके। ये देखिए आज कितनी तारीख है, 26 तारीख है, तो इसके बेसिस पर प्रेजेंट सिचुएशन है यहाँ पर की, राइट। तो अब बात आती है तीन चीज़ की, यास, आईएमडी की कैटेगरी और कैसे साइक्लोन का नाम देते हैं, जल्दी जल्दी करते हैं। साइक्लोन यास 22 तारीख से आने वाला था अंडमान सी से और 26 तक वेस्ट बंगाल और उड़ीसा में पहुंचने वाला था, जो कि पहुंच गया है। ऐसा इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने पहले ही प्रेडिक्ट कर लिया था। साइक्लोन यास इसको बोलते हैं, ये ओमान ने नाम दिया है। इसका पर्शियन, ये एक वर्ड जो शब्द है यास, पर्शियन शब्द भाषा का एक शब्द है और जिसका अंग्रेजी में मतलब होता है जैस्मिन, राइट। और अभी एक सौ पैंसठ किलोमीटर पर आवर की इसकी स्पीड है। अगर ये विंड स्पीड होती है तो उसको प्रीलिम्स कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि विंड स्पीड के बेसिस पर आईएमडी कैटेगराइज करता है। सुपर साइक्लोनिक स्टॉर्म किसे बोलेंगे अगर 222 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा है स्पीड। वेरी सीवियर की कैटेगरी में अभी रखा गया है क्योंकि अभी हवा की स्पीड है 165, जो कि 118 से 221 के बीच में आती है। जब बहुत कम उतना साइक्लोनिक स्टॉर्म तगड़ा नहीं होता तो उसे डिप्रेशन या डीप डिप्रेशन कहते हैं, क्योंकि विंड स्पीड सिर्फ 50 से 60 किलोमीटर पर आवर ही होती है। बट अब बात आती है कि ट्रॉपिकल साइक्लोन के नाम कैसे देते हैं। बहुत सिंपल है, देखो एक देखो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और इकोनॉमिक और सोशल कमीशन है एशिया पैसिफिक का, मतलब डब्ल्यू एम और एस्केप। ये एक क्या है, इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है जहाँ पर बहुत सारी राज्य जो देश की सरकारें मिलती हैं। उन्नीस सौ बहत्तर में ये इस्टेब्लिश हुई थी और ये इनका ये मानना था उन्नीस सौ बहत्तर से ही आ, कि ठीक है साइक्लोन के नाम हम जगह जगह पर देंगे, ठीक है। अब ये समझ में आ गया, डब्ल्यू एम ओ और एस्केप उन्नीस सौ बहत्तर में बनी थी, ये एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, ठीक है। इन्होंने वर्ष 2000 में इन्होंने वर्ष 2000 में ओमान में एक मीटिंग रखी मस्कट में और बोला कि यार जो बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी में साइक्लोन आते हैं उनके नाम कैसे दें, उनके नाम कैसे दें। देखो बहुत सिंपल सी चीज़ है, जो अरेबियन सी में और बे ऑफ बंगाल में जो साइक्लोन आते हैं उसके नाम कैसे दें उन्होंने डिस्कस किया। अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल कब, 2000 में। किसने की मीटिंग, डब्ल्यू एम ओ और एस्केप ने, जो कि एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी और 1972 में बनी थी, ठीक है। अब अरेबियन सी 2000 में मीटिंग करते हैं, पर 2004 एक ऐसा वर्ष होता है जब यहाँ पर सुनामी आ जाती है बहुत तगड़ी, ठीक है, सुनामी बहुत तगड़ी आ जाती है और 2004 में ही ये डिसाइड कर लेते हैं अब अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल में ट्रॉपिकल साइक्लोन के अब हमें नाम देने पड़ेंगे, क्योंकि एक बार नाम दे दिया जाता है तो बहुत ज़्यादा लोगों पे वो अवेयरनेस फैलाता है कि मैं कहूँगा अभी साइक्लोन यास आया तो उड़ीसा के तेरह लोग तेरह लाख लोग तभी तो इवैक्यूएट हो गए ना, तो अगर वो कहेंगे सिर्फ साइक्लोन आया है तो उससे कोई मतलब नहीं है। साइक्लोन यास, ठीक है, यास आया है और एक बार एक का नाम यूज़ कर देते हैं तो वो नाम एक्सपायर भी हो जाता है, ठीक है। अब देखो मैंने कहा 2018 में अब इन्होंने कहा तेरह कंट्रीज जो होंगी ट्रॉपिकल, जो बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी के पास हैं, वो तेरह कंट्रीज आएंगी और तेरह कंट्रीज अपने तेरह तेरह नाम देंगी। 2018 में डब्ल्यू एम ओ ने ये पूरी अप्रूवल 2020 में, ठीक है, 18 में नहीं 2020 में डब्ल्यू एम ओ और एस्केप ने ये रिपोर्ट अडॉप्ट कर ली और टोटल अभी के रिसेंटली कितने नाम हैं, 169, जो कि कौन देगी, आई एम डी पब्लिश करेगी, ठीक है। देखो डब्ल्यू एम ओ के रीजनल सेंटर होते हैं, तो डब्ल्यू एम ओ ने I am D को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है कि अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल में जितने भी ट्रॉपिकल साइक्लोन आएंगे उसके नाम आप पब्लिश करोगे पब्लिक डोमेन में। देंगे तेरह कंट्रीज, तेरह कंट्रीज कौन कौन सी हैं ये देखो, Bangladesh, India, Iran, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Qatar, Saudi Arabia, Sri Lanka, Thailand, UAE और यमन। ये तेरह कंट्रीज ने सभी ने तेरह तेरह नाम दिए और 169 नाम हो गए। और जब ये नाम दिए होंगे ये किसको सौंपे होंगे, आईएमडी को, क्योंकि ये रीजनल सेंटर है डब्ल्यूएमओ का, ठीक है। तो आई थिंक पहली न्यूज़ से आपका पूरा कवर हो गया होगा, यास क्या है, आपने प्रेजेंट सिचुएशन भी देख ली। अब देखो कल क्या आप इंस्टाग्राम स्क्रॉल कर रहे होगे तो इंस्टाग्राम में आ रहा होगा अब इंस्टा बंद होने वाला है, फेसबुक बंद होने वाला है। अब ये सब चीज़ें पहले ही से चल रही थी। अगर मैं बात करूंगा फेबररी से और दिसंबर के मंथ से, जब ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स को जैसे अमेजॉन प्राइम, नेटफ्लिक्स, जिसमें ऐसा कंटेंट जा रहा था जो लोगों की रिलीजियस हार्मोनी को वायलेट कर रहा था, ठीक है, डिसरप्ट कर रहा था, तभी से उनमें ये बोला गया था कि सेंसरशिप लगाने की बात है। जैसे ऑल्ट बालाजी, एक आर्मी ऑफिसर को जो है उस कंडीशन में नहीं दिखाना चाहिए था जिस कंडीशन में वहाँ दिखाया गया था। तो बहुत सारे लोगों का जो सेंटीमेंट है, चाहे रिलीजियस सेंटीमेंट है चाहे सोशल सेंटीमेंट है, वो हर्ट हो रहा है। तो उसी के बेसिस पे सरकार ने ओटीटी प्लेटफॉर्म में कुछ रेस्ट्रिक्शन लगाने की बात कर दी गई थी। और वैसे ही कुछ शुरू हुआ यहाँ से, फेसबुक से, व्हाट्सएप से नए आईटी रूल्स, ठीक है। अभी हाल में एक नया जो इंटरमीडिएटरीज हैं सोशल मीडिया जैसे फेसबुक, व्हाट्सएप और गूगल से भारत सरकार ने बोला है कि आपको हमारी दी गई गाइडलाइंस पर काम करना पड़ेगा। ओके, गाइडलाइन का नाम क्या है? Information technology guideline for intermediaries digital media ethics code rule 2021। अब क्या होगा ये वाला पार्ट बताता हूँ कि वो जो अगर कॉम्प्लाई नहीं कर पाते हैं फेसबुक तो वो अपना सेफ हार्बर खो देंगे, ठीक है। Protection that currently gives them protection against liability. अब ये वाला जो पॉइंट लिखा है वो सेक्शन 79 से लिखा गया है। मतलब अभी तक क्या था ना, ये देखो बहुत सिंपल है कि companies could lose the safe harbour protection that currently gives them protection against liability civil and criminal for content posted on their platform by third party user. मैं कह रहा हूँ आप फेसबुक यूज़ कर रहे हो, किसी एक्स पर्सन ने रिलीजियस दंगे फैलाने के लिए एक वीडियो पब्लिश कर दी, तो अभी तक क्या है, अभी तक ये है कि यार ऐसा नहीं कि फेसबुक को जाके पकड़ेगी पुलिस, मार्क जुकरबर्ग को नहीं पकड़ लेगी, जिसने ये वीडियो पोस्ट करी है उसको पकड़ेगी। बट अगर आईटी रूल्स से कंप्लाई नहीं करते हैं तो फेसबुक को पकड़ेगी अब, ठीक है, अगर ऐसा नहीं करती है तो, राइट, समझ में आ गया। तो वही चीज़ है, फेसबुक ने ये बोला सेक्शन 79 ऑफ आईटी एक्ट, इसमें क्या है कि पूरी सिविल और क्रिमिनल लाइबिलिटी जो थर्ड पार्टी करेगी वो खो देगी। अभी सेक्शन 79 आईटी एक्ट का पावर देता है फेसबुक को, ट्विटर को कि आपका, आप पे कार्रवाई नहीं होगी अगर कोई एक्स पर्सन उस पर पोस्ट करता है। जैसे फेसबुक में किसी एक्स पर्सन ने, मैंने बोला कि किसी की मर्डर की वीडियो पोस्ट कर दी, तो सरकार किसको पकड़ेगी, जिसने मर्डर पोस्ट करने वाली वीडियो डाली है, ना कि फेसबुक को। बट अगर कॉम्प्लाई नहीं करते हैं तो सेक्शन 79 छीना जा सकता है, यानी कि अब फेसबुक रिस्पॉन्सिबल होगा या ट्विटर रिस्पॉन्सिबल होगा, ठीक है। और इसी के साथ देखो मैं जल्दी जल्दी अगर इसको पढ़ा रहा हूँ तो इसके एडिटोरियल भी पढ़ा देता हूँ ताकि लिंक आपका ना छूटे। देखो एडिटोरियल का अगर सेकंड पार्ट देखोगे कि गवर्नमेंट को must hear out the social media industry said its arbitrary rule making. मतलब जो आईटी कंपनीज है ना, व्हाट्सएप है, कि हम एक ही में पूरा रिलाई कर रहे हैं, तो उसको कहीं ना कहीं अपनी गाइडलाइंस, अपनी जो डोमिनेंस है उसको कम करना पड़ेगा, राइट। तो जो नए रूल्स हैं फरवरी में ही इंट्रोड्यूस कर दिए गए थे, बहुत सारे ऐसे रूल्स थे जैसे ओटीटी प्लेटफॉर्म से ही रेस्ट्रिक्शन हटाने की बात की गई थी। व्हाट्सएप में क्या है, व्हाट्सएप से भी रूल्स की बात की गई थी कि यार मैसेज का ओरिजिनेटर, तभी तो आजकल आता है ना कि यार सबसे पहले ये फॉरवर्डेड आता है, पहले नहीं आता था फॉरवर्डेड की फॉरवर्ड किया गया है, किसने किया है आ, वो ओरिजिनेटर पता चल जाएगा। रेजिंग, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन भी थे यार कि एंड टू एंड इंक्रिप्शन है या नहीं। बार बार व्हाट्सएप आपको एक डायलॉग बॉक्स भेजता रहता होगा कि यार आपकी ना कॉल्स सुनी जा रही हैं ना आपके मैसेज पढ़े जा रहे हैं। तो ये सब पूरे सरकार की आईटी रूल्स के अकॉर्डिंग ही चलता है कि जो फॉलो करनी पड़ती हैं। हालांकि एक और मैं मतलब बता दूं कि सबसे ज़्यादा अगर सिक्योर कहीं व्हाट्सएप, सोशल मीडिया, इंस्टाग्राम के यूज़र्स का डाटा है तो वो यूरोपियन यूनियन में है, ठीक है। जनरल डाटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन वहाँ पर है, जीडीपीआर। भारत में ऐसा कोई कानून नहीं है जिसमें कि वहाँ पर यूज़र अपना डाटा कंट्रोल कर सकते हैं कि कौन सा डाटा फेसबुक या व्हाट्सएप को देना है, राइट। तो भारत को भी अभी ज़रूरत है कि जीडीपीआर जैसा ही कोई कानून होना चाहिए। उसके बाद अगर मैं बात करूँ अभी रिसेंट में क्या होता, क्या हो रहा था, ट्विटर, ट्विटर में होता है ना कि ट्विटर में बहुत सारे वीडियो पोस्ट की, बहुत सारे आ, तो ट्विटर में ये बोला गया कि जो मैनिपुलेटेड टैग है, मैनिपुलेटेड मीडिया टैग है देना चाहिए, मतलब लेबलिंग वाला। कि ट्विटर से ये बोला गया कि आप क्या करो, आ, अगर कोई भड़काऊ चीज़ें आ रही हैं या किसी ने पोस्ट किया है, ठीक है, तो कांग्रेस टूल किट जिसे बोला जा रहा है कि अभी बहुत सारे यूनियन मिनिस्टर ने पोस्ट किया और उसको आप मैनिपुलेटेड मीडिया की कैटेगरी में रखो। होता ना जैसे अलग अलग कैटेगरी में रखते हैं, म्यूज़िक की कैटेगरी में, प्लेलिस्ट में। तो यहाँ पर एक्सपर्ट ये कहते हैं कि आईटी रूल्स में ये पावर नहीं है कि आप कंटेंट की लेबलिंग पे भी रेस्ट्रिक्शन लगाओ, ठीक है। आप ये नहीं बता सकते हो ट्विटर को कि आप लेबल करो इसको, म्यूज़िक में रखो या मैनिपुलेटेड मीडिया में रखो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें देखने को मिली और इसी चलते हुए दिल्ली पुलिस अभी ट्विटर के ऑफिस चले गई। तो बहुत सारी ऐसे इशू अभी देखने को मिलते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि ये सब इशू जो हैं आईटी एक्ट से रिलेटेड है, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी एक्ट से। मैं पूरा बता देता हूँ तो फिर आप एडिटोरियल भी समझ जाओगे, न्यूज़ भी समझ जाओगे और नोट्स भी समझ जाओगे। आज मैं कंप्लीट कराने वाला हूँ आईटी एक्ट 2000। आईटी एक्ट 2000 यानी कि पार्लियामेंट ने वर्ष 2000 में एक बिल लाया गया था, आईटी बिल, जिसे पास किया होगा लोकसभा, राज्यसभा में, फिर राष्ट्रपति के पास साइन करने के लिए गए होंगे। तो ये आईटी एक्ट पूरा 2000 रिलेटेड है किससे? साइबर क्राइम से और ई कॉमर्स से। तो ऑल ओवर इंडिया में कहीं पर भी साइबर क्राइम होता है, किसी ने फेसबुक में पोस्ट डाली, किसी ने ऑफेंसिव पोस्ट डाली, ठीक है, डिजिटल सिग्नेचर आपको मिल जा रहे हैं आपके सर्टिफिकेट में, तो ये सब आईटी एक्ट के अंदर ही होता है। अगर कोई बोलेगा लीगल रिकॉग्निशन डिजिटल सिग्नेचर को किस एक्ट के बेसिस पर मिली, तो वो आईटी एक्ट है। डिजिटल सिग्नेचर क्या होते हैं पता है? अगर आप जाओगे अपने तहसील में, जिस भी ज़िले पर आप रहते हो, हरियाणा का कोई ज़िला है, उत्तराखंड का कोई ज़िला है, मध्य प्रदेश का कोई ज़िला है, तो वो ज़िले पर आपकी तहसील होगी, ठीक है। आपकी तहसील पर जाओगे, आप कहोगे यार मेरा कास्ट सर्टिफिकेट बना दो या कोई भी सर्टिफिकेट बना दो, हाइट सर्टिफिकेट, हिल सर्टिफिकेट, कोई भी सर्टिफिकेट हो सकता है। तो अब वहाँ के जो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर हैं या डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट ऑफिसर हैं, वो कभी कभी क्या करते हैं, उनके पास बहुत सारे डॉक्यूमेंट होते हैं तो वो फिजिकली साइन नहीं करते, तो वो डिजिटल सिग्नेचर अपने कर देते हैं, ठीक है। मतलब वो जो पेपर में है डिजिटल सिग्नेचर उनका छपा हुआ आएगा। तो ये डिजिटल सिग्नेचर को लीगल रिकॉग्निशन कौन देता है? आईटी एक्ट ही देता है। हाल ही में आईटी एक्ट जब बना तो बहुत सारे जिसमें टेक्नोलॉजी से रिलेटेड चीज़ें हैं, जिसमें डिजिटल चीज़ें हैं, जहाँ पर इंडियन एविडेंस एक्ट कभी-कभी होता है ना, इमेजेस वाले एविडेंस होते हैं, किसी के वीडियो एविडेंसेस होते हैं, तो वो आईटी एक्ट के अंदर ही रिकॉग्निशन मिलती है। उसके साथ साथ टिकटॉक बैन हुआ, पबजी बैन हुआ, वो आईटी एक्ट के बेसिस पर ही बैन हुआ। अब कौन सा सेक्शन कब आता है, कौन से सेक्शन के बेसिस पे टिकटॉक बैन हुआ, कौन से सेक्शन के बेसिस पे किसी को तीन साल की सज़ा होती है, वो अब हम करते हैं। 2008 में इस आईटी एक्ट में सुधार किया गया और तीन सेक्शन लाए गए। सेक्शन 66A, सेक्शन 66A बहुत सिंपल है। कोई एक्स पर्सन फेसबुक में अगर गलत पोस्ट डालता है, ऑफेंसिव पोस्ट डालता है कि हाँ कुछ भी ऑफेंसिव पोस्ट हो सकता है, वो चाहे भारत की सिक्योरिटी से रिलेटेड हो या ऐसा ऑफेंसिव पोस्ट डाला जिसमें हिंदू मुस्लिम के बीच में दंगे हो गए, तो इस सेक्शन 66A के अंडर ना अब दूसरा भी, हालांकि सेक्शन 66A को लेकर हमारी संसद में कोई जब भी सुधार किए गए उतना बड़ा डिबेट हुआ नहीं, तो पहला सेक्शन 66A था। मैं कहूँगा टिकटॉक बैन हुआ, पबजी बैन हुआ, इंटरनेट कुछ दिनों के लिए बैन कर दिया गया, वेबसाइट कुछ दिनों के लिए नहीं चलती है कोई कोई, आरोग्य सेतु पे सपोज मान के चलो कोई चेंजेस करने हैं या कोई भी इंटरनेट वेबसाइट को रोकना है, बैन करना है, टेम्प्रेरी सस्पेंड करना है, आप डी यू रिकॉर्डर यूज़ नहीं कर सकते, यूसी ब्राउजर यूज़ नहीं कर सकते, चाइना का है, ये सब चीज़ें सेक्शन 69 ए के अंतर्गत होती हैं, ठीक है। तो ये वाला समझ में आ गया ऑफेंसिव पोस्ट वाला, जहाँ पर तीन साल की सज़ा होगी, किसी को एप्लीकेशन बैन करनी है तो सिक्सटी सिक्स सिक्सटी नाइन ए के अंदर होती है। अब एक और चीज़, एक और चीज़ याद रखना, ये देखो नोट मैंने प्रीलिम्स के लिए यहाँ रखा है कि जो इंडिया का टेलीग्राफ एक्ट है 1885, allow the government to tap phones. अगर बोलेगा ना कोई कि यार अगर कोई क्रिमिनल है, अगर लगता है कि इसने कोई क्राइम किया है तो आप उसका फ़ोन टैप करना चाहते हो, तो क्या वो आईटी एक्ट के अंदर होगा? नहीं, वो होगा इंडियन टेलीग्राफ एक्ट 1885 के अंदर कि सरकार के पास ये पावर होती है कि आपके फ़ोन्स को टैप किया जा सकता है, ठीक है। हावेवर 1996 में सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट सुनाया था कि अगर आप किसी का फ़ोन टैप कर रहे हो तो वो तभी करोगे only during a public emergency. Section 69 A does not impose any public emergency restriction for government, ये चीज़ याद रखना, राइट।
और एट द एंड जो आईटी रूल्स का सबसे महत्वपूर्ण सेक्शन 79 है, सेक्शन 79 ये कहता है कि ये जो इंटरमीडिएटरीज हैं जैसे फेसबुक, ट्विटर, उनको ये shall not be liable for any third party information, data या कम्युनिकेशन लिंक। किसी ने कोई लिंक डाल दिया जिससे दंगे फैल गए, वीडियो डाल दी दंगे फैल गए, तो सेक्शन 79 अभी तक क्या देता था, इनको सेफ हार्बर देता था फेसबुक को कि अगर थर्ड पार्टी कोई आ, पोस्ट कर रही है तो आप थर्ड पार्टी को पकड़ोगे, उस पर्सन को पकड़ोगे, ना कि फेसबुक को। तो मे बी अभी ये बोल रहा है कि सेक्शन 79 छूट सकता है अगर फेसबुक ने कॉम्प्लाई नहीं किया तो। हालांकि इतनी जल्दी इंस्टाग्राम, फेसबुक बंद नहीं होंगे, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। नाउ आईसीएमआर ने ये बोला है कि आपको एडवाइजरी चेंज करनी पड़ेगी। कैसे? दिल्ली हाई कोर्ट ने ये सजेशन दिया था कि Indian Council of Medical Research को रिलुक करना चाहिए। अगर मतलब आ, कोई रैपिड एंटीजन टेस्ट से पॉजिटिव आ रहा है तो उसको आरटीपीसीआर से टेस्ट नहीं करना चाहिए, ऐसा सजेशन दिया गया था। बट आईसीएमआर ने कहा नहीं कि आप आरटीपीसीआर से भी टेस्ट करो। बट मेन मुद्दा न्यूज़ का नहीं आता, मेन मुद्दा आता है आरटीपीसीआर या रेट क्या होता है और आईसीएमआर क्या होता है। Okay, ICMR Indian Council of Medical Research, all over India में ये अपेक्स बॉडी है, पूरे ऑल ओवर इंडिया में बायोमेडिकल रिसर्च कोऑर्डिनेशन यही करती है। सरकार के द्वारा फंडेड होती है, Ministry of Health and Family Welfare में आती है। पूरे ऑल ओवर इंडिया में इसके 26 नेशनल इंस्टीट्यूट हैं, अलग अलग बीमारियों में काम करती है, वायरल डिजीज, एड्स, मलेरिया, कालाजार, इन सब में। दूसरी बात आती है रैपिड एंटीजन टेस्ट और आरटीपीसीआर टेस्ट का क्या होता है। मतलब रैपिड एंटीजन टेस्ट क्या होता है, ये आपके नेजल स्वैब लेता है, ठीक है, नोज से या माउथ से ड्रॉपलेट लेगा और सार्स कोविड नाइन्टीन का पता लगाएगा। अब ये रैपिड एंटीजन टेस्ट ऐसा होता है, ज़रूरी नहीं कि इसको लेबोरेटरी में करो, और इसका रिजल्ट 30 मिनट के अंदर आ जाता है। वहीं दूसरी बार आईसीएमआर ने ये बोला है कि जो आरटीपीसीआर टेस्ट है वो दो से लेके पाँच घंटे तक ले सकता है। ऐसा क्यों? बात ये आती है टेक्निक पर। कैरी मुलिस एक अमेरिकन बायोकेमिस्ट थे और उन्होंने पीसीआर पॉलीमराइज चेन रिएक्शन बनाई थी। पॉलीमराइज चेन रिएक्शन मतलब डीएनए आप डालोगे तो इसकी मल्टीपल कॉपीज बन सकती हैं और उसको हर एक पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हो। मतलब हल्का भी एक स्किन का टुकड़ा होगा ना तो आप उसके मल्टीपल कॉपीज़ बना सकते हो, उसी को पीसीआर टेक्निक कहते हैं। इसके लिए इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला उन्नीस सौ तिरानबे में। और इस पूरी प्रोसेस के अंदर डीएनए के जो पार्ट हैं उसकी मल्टीपल पॉलीमराइज किया जा सकता है। एक ही डीएनए का फ्रेगमेंट होगा, उसको कॉपी किया जा सकता है, फिर आप उसको रिसर्च करो, एजुकेशन में यूज़ करो, कोई भी अपने फ़ायदे के लिए यूज़ कर सकते हो। बट मेन मुद्दा यह है कि यार जो कोरोना वायरस है वो एक आरएनए वायरस है, तो हम पीसीआर टेक्निक यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि पीसीआर टेक्निक डीएनए के लिए बनी है। तो इसलिए पीसीआर किया गया, आरटी बनाया गया। आरटी का मतलब क्या होता है? बहुत सिंपल है। आरटी का मतलब होता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, मतलब पहले आरएनए को किस में कन्वर्ट करेंगे, डीएनए में, देन पीसीआर चेन में डालेंगे ताकि एम्पलीफाई बहुत सारी कॉपीज बना सके, राइट। तो यही डिफरेंस होता है। नाउ धीरे धीरे क्या है, डॉक्टर ने कहा ब्लैक फंगस के केसेस डिक्लाइन होंगे सात से दस दिन के अंदर। ब्लैक फंगस से रिलेटेड एक एडिटोरियल भी आया तो उसको भी डिटेल में जानेंगे, ब्लैक फंगस वहीं पर, ठीक है। अभी सिर्फ एडिटोरियल पर बात करते हैं। नाउ सबसे पहला एडिटोरियल ये आता है कि यार with no short road to universal vaccination lockdown should be precise and painless. कि यार अभी यूनिवर्सल वैक्सीनेशन मतलब देखो अभी यहाँ पर अगर आप बात कर रहे हो यूनिवर्सल वैक्सीनेशन की, लोगों के पास शॉर्टेज वैक्सीन होनी भी तो चाहिए ना सरकार के पास, अभी उतना प्रोडक्शन है ही नहीं, मुश्किल से लगी है सब लोगों को। जहाँ पर मैं रहता हूँ अगर ग्राउंड रियलिटी के बारे में बात करूँ तो बहुत सारे सिर्फ एक मिनट के लिए, वो सभी जगह हो रहा है वैसे, एक मिनट के लिए स्लॉट खुल रहा है 159 में लगभग, और 2 बजे तक स्लॉट बुक हो जा रहे हैं पूरे, ठीक है, जिसने कोड डाला वो बुक कर रहा है। अब पहले क्या था कि यार 40 दिन में आपको सेकंड डोज लग जाएगी, कि पहले दिन में आपने फर्स्ट डोज लगाई, दूसरे 40 दिन के बाद सेकंड डोज लग जाएगी, बट अभी उसी 40 दिन को 80 दिन कर दिया गया है क्योंकि वैक्सीन की शॉर्टेज है, ये आपको बताया नहीं जा रहा है जनरली, राइट। नोटेबली बहुत सारे जो वेरिएंट हैं कोरोना के वो फैल रहे हैं, जैसे यूके में कोविशील्ड को भी भेजा जा रहा है, बहुत सारे वेरिएंट हैं जो कि एस्टिमेट 50% ट्रांसमिसिबल रेट है B dot one dot six one seven dot two का, ठीक है। अब धीरे धीरे क्या हो रहा है, अलग अलग राज्य अलग अलग प्रोसीजर अपना रहे हैं। सॉरी, तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर ने बोला कि lockdown does not provide a solution and comes with own economic side effect. Lockdown उतना परमानेंट सॉल्यूशन नहीं देगा, बट इसके इकोनॉमिक साइड इफेक्ट होंगे। फिर लोगों ने कहा कि यार कोविशील्ड 60% प्रोटेक्शन दे रहा है वगैरह वगैरह। गोल्डन यही है कि यार गोल्डन मीन का मतलब यही है कि नॉन एसेंशियल शॉप्स को बंद रखो, साइकिल की दुकानें उसको बंद रखो, रेस्टोरेंट को बंद करो, ठीक है, ओपन स्ट्रीट सेल्स इन सबको बंद करो। और गवर्नमेंट को यह भी इंश्योर करना चाहिए कि फ्री फूड डिस्ट्रीब्यूशन करना चाहिए लॉकडाउन में। अब ये क्या इसके आपको नोट्स बनाने हैं? बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो आजकल मैं बता दे रहा हूँ आप लोगों को किसके नोट्स नहीं बनाने हैं, इसके नोट्स बनाने हैं। यस, इसके कुछ पॉइंट निकाल लो, एक्सट्रैक्ट कर लो, बट बाकी आईटी एक्ट का ही है जो मैंने आपको समझाया, ठीक है। व्हाट्सएप की ओरिजिनेटर क्या है इससे मतलब नहीं है, क्योंकि यह तो आपके माइंड में है यार व्हाट्सएप के लिए क्या दिया था कि ओरिजिन मैसेज पता लगाओ, क्योंकि कभी कभी क्या होता है ना फेक न्यूज़ से बहुत ज़्यादा आपकी मॉब लिंचिंग हो रही थी, मतलब वेस्ट बंगाल में बहुत जगह ये देखने को मिला, ठीक है, कि न्यूज़ क्या आएगी कि ये बच्चा उठाने वाली औरत है या बच्चा उठाने वाला आदमी है तो इसको इसको मारो, धो डालो इसको, ठीक है। ये कब फेक न्यूज़ में देखने को मिलेगा, तो इसका भी नोट्स नहीं बनाने, आईटी एक्ट के नोट्स मैंने दिए हैं। अब देखो one state solution the way forward in Palestine, जो भी हमारे नोट्स होते हैं पूरा यहाँ पर यही बताया गया है कि 1967 में क्या हुआ, इजराइल और पैलेस्टाइन में क्या है, ज्यूइश और अरब कंट्रीज़ के बेसिस पे क्या है, गाजा पट्टी में मिलिट्री ये कब इम्पोज हुआ, ठीक है, क्या क्या चीज़ें हैं ये मैं आपको एक उससे पढ़ाता हूँ, राइट, कि पैलेस्टाइन में कैसे अथॉरिटी मिली, ओस्लो अकॉर्ड क्या है ये, ठीक है, पैलेस्टाइन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन 1993 में एक ओस्लो अकॉर्ड हुआ था। देखिए इजराइल और पैलेस्टाइन को समझने के लिए ये मैप समझना होगा। वर्ष आता है 1920 1921 की बात, जब ये देखो ये अरब अरब कम्युनिटी थी, मुस्लिम कम्युनिटी आप कह सकते हो एक तरह से, ये पैलेस्टाइन हुआ करता था।
सौ परसेंट ये जो है ये जूइश रहते हैं, ठीक है। इतने थोड़ा सा जो पार्ट है वाइट ये जूइश का था। 1947 आया, धीरे धीरे इसराइल की मिलिट्री ने पैलेस्टाइन जो अरब ऑक्यूपेशन है उसको हटाना शुरू करा और अपना कब्जाना करा। 1967 में एक छः दिन का वॉर लड़ा गया, जिसमें इजिप्ट के साथ लड़ा, जेरूस जॉर्डन के साथ लड़ा गया इनमें। और पैलेस्टाइन जो जूइस है वो देखो वो फैलने लगी थी, वो जीतने लगी थी और एरिया ऑक्यूपाई करने लगी थी, ठीक है, 1967 में। अब 1993 में जब और ज़्यादा ऑक्यूपेशन हो रहा था, ठीक है, देखो जो ये है गाजा स्ट्रिप है, ये कहाँ से, इजिप्ट से ली गई थी। ये वेस्ट बंगाल कहाँ से लिया गया था, जॉर्डन से लिया गया था, ठीक है। और आपका गोलन हाइट कहाँ से ली गई थी, ऊपर यहाँ से ली गई थी, राइट। अब बात ये आती है कि देखें तीन जगह पर अभी मेन किसका ऑक्यूपेशन है, ये देखो गाजा स्ट्रिप, वेस्ट बैंक और गोलन हाइट। ये सीरिया से जीता था, ये जॉर्डन से जीता था इसराइल ने, और ये इजिप्ट से जीता था गाजा स्ट्रिप। अभी यहाँ पर कौन लोग रहते हैं, अरब, मतलब पैलेस्टाइनी ऑक्यूपेशन है, और ये पूरा बाकी कितना ऑक्यूपेशन है, इसराइल का ऑक्यूपेशन है, ठीक है। हालांकि 1967 में इसराइल जीत गई थी, बट 1993 में बहुत सारी जो पावरफुल कंट्रीज थी, जैसे यूनाइटेड नेशन है, इंस्टीट्यूशन है, उन्होंने कहा कि एक ओस्लो अकॉर्ड रखेंगे। ओस्लो अकॉर्ड में क्या था उन्नीस सौ तिरानबे का, कि जो इसराइल है, ज्यूइश कम्युनिटी और पैलेस्टाइन मिल के रहेंगी, अब दोनों वायलेंस नहीं करेंगी, राइट। तो ये पूरा मुद्दा था। अब बात ये आती है कि यार अभी भी टू स्टेट सॉल्यूशन, इसराइल तो मानता ही नहीं है कि जो जेरूसलम है या पैलेस्टाइन कोई देश है। हालांकि इंडिया मानता है कि पैलेस्टाइन एक देश है, इसराइल भी एक देश है, ठीक है। और इंडिया यही चाहता है कि टू स्टेट सॉल्यूशन हो, मतलब पैलेस्टाइन भी रहे और इसराइल भी रहे। दूसरा एक और आता है, तो अभी तो इसराइल और पैलेस्टाइन के बीच में यही है कि बॉर्डर डिस्प्यूट है। जेरूसलम, इसराइल नहीं मानता कि जेरूसलम किसकी कैपिटल है, पैलेस्टाइन की है। भारत क्या मानता है, इसराइल की कैपिटल तल अवीव है, ठीक है। अब जेरूसलम वही है जैसे अयोध्या में राम मंदिर की बात की गई थी कि बाबरी मस्जिद को डिमोलिश कर दिया गया था, फिर उसमें राम मंदिर बनाया गया, अभी राम मंदिर है ही, ठीक है। क्योंकि बाबरी मस्जिद को इसलिए डिमोलिश किया गया था क्योंकि आ, उनका मानना था कि पहले यहाँ पर मंदिर हुआ करता था। फिर आ, जो मुग़ल एम्परर आए उन लोगों ने इसको यहाँ बाबरी मस्जिद बनाई, फिर उसके बाद लोगों ने तोड़ दिया उन्नीस सौ इक्यानबे में, इक्यानबे बयानबे में, और फिर से मंदिर बना दिया। तो जेरूसलम भी वैसी ही एक रिलीजियस साइट है। तो इसराइल मानता है कि ये हमारा ऑक्यूपेशन होना चाहिए, पैलेस्टाइन मानता है कि हमारा ऑक्यूपेशन होना चाहिए। अब बात ठीक है, अब इसराइल और पैलेस्टाइन में भारत को दोनों को ही सपोर्ट क्यों करना है? देखो सबसे मैंने जब रिलेशन समझोगे तब आपको आएगा। पहले इंडिया और पैलेस्टाइन के बीच में रिलेशन देखिए, पीएम मोदी रामल्ला जाते हैं जो कि पैलेस्टाइन की कैपिटल है, और बहुत सारी चीज़ें साइन करते हैं, जिसमें कि छः एग्रीमेंट होते हैं पचास मिलियन डॉलर का पैलेस्टाइन के साथ। ऐसा क्यों? पैलेस्टाइन मैंने क्या कहा, कौन सी कंट्री है? अरब कंट्री है। अब अरब कंट्री आप सबको पता है, ईरान, सऊदी अरेबिया, इराक, ये अरब कंट्रीज़ हैं। और अगर हम पैलेस्टाइन के अपोज में बोल दिया ना तो हम अपनी अरब कंट्रीज़ के साथ हाथ धो बैठेंगे, तो हम इतना छोटा इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकते, क्योंकि आप सबको पता है नाइनटीन एटी एट से वैसे भारत ने रिकॉग्नाइज़ कर दिया था पैलेस्टाइन को, और तब से IT, education, rural development, capacity building में भारत पैलेस्टाइन को हेल्प करता हुआ आया है। अगर आप बोलोगे इंडिया की एनर्जी रिक्वायरमेंट वेस्ट एशिया से पूरी होती है, मतलब अरब कंट्रीज से, और पैलेस्टाइन वाली कौन सी है? अरब कम्युनिटी ही है, ठीक है। छः मिलियन इंडियन ओरिजिन हमारे काम करते हैं वेस्ट एशिया में, जहाँ से मोटा मोटा रेमिटेंस आता है हमको। तो हम सिर्फ इसराइल के बेसिस पर पैलेस्टाइन से ऐसा उसके अगेंस्ट शार्प कोई स्ट्रॉन्ग वर्ड्स नहीं ला सकते। समझ में आ गया क्यों? क्योंकि अरब कंट्री से हम तेल लेते हैं, सिंपल सी भाषा में, ठीक है। आप जो स्कूटी बाइक चला पाते हो ये आपकी अरब कंट्री की वजह से है, राइट। और हम पैलेस्टाइन के अगेंस्ट कुछ बोल देंगे तो फिर अरब कंट्रीज हमसे गुस्सा हो जाएगी, ठीक है। आप कहोगे क्यों गुस्सा हो जाएगी? मैं कहूँगा यार अरब कंट्री, अगर आप देखोगे पैलेस्टाइन इसराइल के अगेंस्ट जम्मू एंड कश्मीर में जो मुस्लिम कम्युनिटी थी वहाँ प्रोटेस्ट हुए थे, समझ गया। हैदराबाद में जो मुस्लिम कम्युनिटी है उन्होंने प्रोटेस्ट किया था, समझ में आ गया। तो क्यों खुद की कंट्री में प्रोटेस्ट चल रहा है तो देखो अरब कंट्रीज तो क्या क्या करेंगी। अब बात आती है, ठीक है पैलेस्टाइन से हम नहीं लड़ सकते तो इसराइल से भी तो नहीं लड़ सकते, क्योंकि इसराइल तो यार हमारा मतलब ऐसा भाई है, या इसराइल के साथ आप ऐसा इसको ऐसा समझ सकते हो कि इसराइल को हम उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देते, बट इसराइल हमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है। कैसे? 1992 से डिफेंस एग्रीकल्चर पर हमने काम किया। 2018 में इजरायली प्राइम मिनिस्टर और इंडिया के प्राइम मिनिस्टर भी मिलते हैं। हमने इकोनॉमिक कोऑपरेशन किया, ठीक है, थ्री बिलियन डॉलर का इसराइल के साथ। इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा होती है रिसर्च एंड डेवलपमेंट में। सबसे बड़ी बात होती है एग्रीकल्चर कोऑपरेशन, ठीक है। एग्रीकल्चर हमें बताता है, इवन हमारी राज्य सरकारें इसराइल से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डायरेक्टली वो नहीं करती है डिबेट, सेवरल बहुत सारे इंडिया इसराइल के सेंटर ऑफ एक्सेलेंस का यूज़ करते हैं। हरियाणा, गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान में सेटअप है, ठीक है। मिलिट्री स्ट्रेटेजिक कॉपरेशन है, साइंस एंड टेक कॉपरेशन है इसराइल के साथ। कल्चर बहुत अच्छा है हमारा, और टूरिस्ट बहुत ज़्यादा आते हैं इसराइल में। और इमिग्रेशन के बेसिस पर अगर बात करें 1950 से 1960s के दौरान, ठीक है, तो हमारे जो इजरायली लोग वहाँ गए थे, ओके, 1950 से 1960s के दौरान हमारे महाराष्ट्रियन लोग, वेस्ट बंगाल के लोग इसराइल गए थे। तो हमारी डायस्पोरा भी है, हमारे ओरिजिन के लोग भी हैं, तो इसलिए हम इसराइल, अगर मैं बात करूँगा ना यार रिसर्च एंड डेवलपमेंट की या कोरोना के टाइम में भारत की मदद कौन कर रहा है, इसराइल सबसे ज़्यादा मदद करता है भारत की। अब ब्लैक फंगस से रिलेटेड ये है कि यार ब्लैक फंगस के बारे में सबसे पहले बता देता हूँ, mucormycosis black fungus human to human नहीं फैलता जैसे कोविड नाइन्टीन फैलता है। और इसका सबसे मेजर कॉमन कॉज है डायबिटीज़, कि ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाता है, उस वजह से बहुत ज़्यादा हो जाता है। दूसरी चीज़ें भी ये हैं कि यार कुछ कैंसर है, कीमोथेरेपी, इम्यून थेरेपी जिसकी चल रही है, स्टेम सेल ट्रांसप्लांटेशन, उनको भी ब्लैक फंगस देखने को मिल जाएगा। लैंसेट की रिपोर्ट ये कहती है कि यार भारत में पैंसठ मिलियन डायबिटीज़ पेशेंट बढ़े हैं दो हज़ार सोल में। तो ऐसी ही ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं। इसकी बहुत सारी दवाएं हैं जैसे एम्फोटेरिसिन बी, हालांकि ये थोड़ी सी सस्ती है बट इसमें बहुत सारे ऐसे हैं टॉक्सिक सब्सटेंस फैला सकते हैं। दूसरे हैं पोसोकोनेजोल, ठीक है, ये भी दवाई है ब्लैक फंगस के लिए। ब्लैक फंगस को थोड़ा सा मैं और ज़्यादा डिटेल में बता देता हूँ क्या इसके नोट्स बनाने हैं। ये वाला पार्ट लिख सकते हो कि ब्लैक फंगस कभी नहीं फैलता ह्यूमन टू ह्यूमन, और लैंसेट की रिपोर्ट डायबिटीज़ के बारे में बता सकते हो। सिर्फ जो ये हाईलाइटेड पॉइंट है उसके अपडेटेड कर लो, बाकी नहीं। इसको क्या करना है, इसको बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि ये मैंने बता दिया है। चलिए ब्लैक फंगस ये डिजीज़ है, डिटेक्ट होती है कोविड नाइन्टीन पेशेंट में, कैसे होती है वो बता दिया। इसको म्यूकोरमाइकोसिस भी कहते हैं, ब्रेन लंग्स को ये अफेक्ट करती है। आ, बहुत सारे दूसरे होते हैं, आइज नोज़ में इसमें रेडनेस आ जाती है, फीवर, हेडेक, ब्रेथ कम होती है, ब्लडी वॉमिट, एंटी फंगल जो मेडिसिन है इसके लिए यूज़ होती है एम्फोटेरिसिन बी। अपडेटेड पॉइंट तो जनरली मैंने बता दिया था इसमें कि जो म्यूकोरमाइकोसिस होता है वो डिपेंड करता है कि कहाँ हो रहा है। ब्रेन साइनस में हो रहा है तो इसको राइनोसेरेब्रल कहोगे, लंग में हो रहा है तो पल्मोनरी म्यूकोरमाइकोसिस कहोगे। ट्रांसमिशन की बात करोगे, इनहेलेशन, इनोक्यूलेशन, इंजेक्शन से होता है। म्यूकोरमाइकोसिस से does not spread between people और बिटवीन पीपल एंड एनिमल, ये चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है अपडेटेड पॉइंट में। तो उसके भी नोट्स मत बनाना जो हाईलाइटेड है, क्योंकि यार वो मैं खुद ही नोट्स में दे देता हूँ। तो मतलब ये ये जो नोट्स होते हैं कुछ एक्स्ट्रा नोट्स नहीं होते, यही जो चीज़ न्यूज़पेपर के नोट्स डेली के बेसिस पर हम आपको दे देते हैं। अब बात आती है ओपेड पेज से। ओपेड पेज से वही है कि यार ऑनलाइन क्लासेस में स्टेट यूनिवर्सिटीज़ को अभी फंड की ज़रूरत है। मोस्ट इंपॉर्टेंट अभी बहुत सारे लोग, भारत का सिर्फ तीन से लेके दो प्रतिशत या थ्री पॉइंट टू परसेंट जो है भारत सरकार जीडीपी का अपना स्पेंड करती है एजुकेशन में। अभी बहुत सारे लोगों को क्या है, आ, उन्होंने कोविड नाइन्टीन के बेसिस पर शिफ्ट कर दिया। तो बहुत सारे जो आई I T, I I M है, एन I T है, वो launch video lecture, YouTube channel, website वो खोल रही हैं। बट मेजोरिटी ऑफ स्टेट के पास अच्छा इंटरनेट कनेक्शन नहीं है, बैंडविड्थ उनके कैंपस में नहीं आती, ये है। आ, लोगों के जो रेगुलर कोर्स थे वो सेमेस्टर स्कीम में बदल गए, कन्वेंशनल जो टीचिंग है वो ऑनलाइन में बदल गई, ठीक है। पूरे भारत में नौ सौ तिरानबे यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनचालीस हज़ार कॉलेजेस हैं, तीन करोड़ से ज़्यादा स्टूडेंट हैं, ये ऑल इंडिया सर्वे बताता है। तो इंटरनेट पेनिट्रेशन कहाँ है, पूरा कम है भारत में, ठीक है, ये एक इशू है। दूसरा, ये अभी एजुकेशन जो है, जिनके पास प्रिविलेज नहीं है, जिनके पास फ़ोन नहीं है, लैपटॉप्स नहीं है, उनके लिए थोड़ा सा ये इक्वलिटी इनइक्वलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है, ठीक है। अगर प्रैक्टिकल करना हो तो यार लेबोरेटरी में होगा ना वो, तो उसको आप ऑनलाइन नहीं कर सकते हो। हालांकि मैसिव ऑनलाइन कोर्सेज अभी हेल्प कर रहे हैं बहुत सारे लोगों की, बच्चों की during the COVID nineteen pandemic. Bharat में रिकॉर्ड किया गया डेली के बेसिस पर चार हज़ार डेथ तो हो ही रही हैं यार। वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करें, मॉडर्ना जो यूएसए की वैक्सीन है, जैसे कोविशील्ड और कोवैक्सीन भारत की वैक्सीन है, है ना। अभी आपको कोविशील्ड या कोवैक्सीन ही लग रही होगी। बहुत सारे कह रहे हैं चौड़ी चौड़ी में कि हम स्पुतनिक लगाएंगे, ठीक है।
बट स्पुतनिक आने भी तो दो, प्रोडक्शन शुरू होगा तभी तो आप लगाओगे, है ना। मॉडर्ना ये बोल रहा है कि एडोलोसेंट में, बच्चों में भी अच्छा इफेक्टिव है। European Union based carrier shun Belarus air space. अब यहाँ पर हुआ क्या, देखो बेलारूस एक तरह से यार डिक्टेटर कंट्री है मैं कहूँगा, क्योंकि वहाँ पर से एक उनके प्रेसिडेंट हैं अलेक्जेंडर, 1994 से ही वो राष्ट्रपति बने हुए हैं और अभी तक भी राष्ट्रपति हैं। तो सोचो मतलब, और वो इलेक्शन में इतनी ज़्यादा चीटिंग करते हैं कोई देश नहीं करता होगा। दूसरा, बेलारूस जो है रशिया का पार्ट था पहले यूएसएसआर का, और रशिया भी अभी मदद करता है बेलासुर ये बेलारूस की। अब बेलारूस की अगर बात करूं तो थोड़ा सा मैं आपको मैप में दिखा देता हूं, जूम अर्थ से ही दिखाता हूं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो ये बेलारूस है और ये रशिया है, ठीक है। अगर और जूम करोगे, ये देखो ये पहले पार्ट था उसका, रशिया का पार्ट था, फिर हट गया। अब बेलारूस और रशिया की मतलब ऐसी सगे भाई हैं वो पूरे। तो हुआ क्या बेलारूस में 1994 से वो है, तो जो भी सरकार को क्रिटिसाइज़ करता है, और बेला बेलारूस अगर आप देखोगे तो वहाँ पर हमेशा प्रोटेस्ट चलते रहते हैं कि कभी ना कभी सरकार के अगेंस्ट प्रोटेस्ट चलेंगे। सरकार वहाँ पर इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, महंगाई बहुत ज़्यादा है, रेस्ट्रिक्शन लगाए जाते हैं लोगों पर। तो वहाँ पर एक 26 साल का जो जर्नलिस्ट था, जैसे होते हैं ना बहुत सारे जो सरकार के अगेंस्ट लड़ते हैं दुनिया से हटकर, तो बेलारूस में तो वो भाग रहा था, पर क्या हुआ अचानक से एक, देखो मैं मैप दिखाता हूँ, देखो एक फ़्लाइट आ रही थी, ठीक है, फ़्लाइट आई और उस फ्लाइट को उतरना था यहाँ पर लिथुनिया में। कहाँ उतरना था? लिथुनिया में। तो यहाँ जब उनका फ्लाइट आई तो बेलारूस की एयरफोर्स आई और इस फ्लाइट से बोला हवा में कि आप इस लिथुनिया मत ले जाओ, बेलारूस ले जाओ, नहीं तो आपका ये फोड़ डालेंगे हम, आपका जो ये जो लेके जा रहे हो अपना है, ये एयरप्लेन। तो इसको पूरे यूरोपियन यूनियन की सभी कंट्री ने क्रिटिसाइज़ किया कि ये इंटरनेशनल लॉ का वायलेशन है, आप इस तरह से कैसे हाईजैकिंग कर सकते हो। तो पूरा मुद्दा यही था। हालांकि ये भी कहा जा रहा है कि बेलारूस की मदद जो है पुतिन भी ने भी की है और इन्हीं के बेसिस पर हुआ है। हालांकि अब सैंक्शंस लगेंगे, क्या क्या सैंक्शन लगेंगे वो आगे हम देखेंगे, ठीक है। गाजा को सपोर्ट करने की बात की गई। और कुछ है क्या, कुछ काम का है इसमें? नहीं है। वही है, पहला आदमी कोविड नाइन्टीन जैब जिसको मिली थी डोज अनरिलेटेड इलनेस से, उसकी डेथ हो गई, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और बिजनेस का भी कोई मतलब नहीं है। आज इंपॉर्टेंट न्यूज़ इतनी ही है और इसको डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। नाउ देख लेते हैं आपके, thank you so much, thank you Sonia sir. Current affair के लिए विजन वाजीराम या फिर इनसाइट कौन सा सही रहेगा? टीना दावी मैम, तो देखिए आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं मिस्टर संजय, मैं आपको सजेशन दूंगा कि विजन IAS देखिए। क्यों? क्योंकि छोटे सौ पेजेस के होते हैं, ज़्यादा नहीं होता। Your explanation, thank you Death Valley, thank you providing the notes and all your effort, good initiative, share notes, your teaching skill, thank you Sandeep, please explain IT and cyclone. Yes Neha Odiyal ji, आप अब आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि ये मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। I want to know the exact name that was given to 1999 Odisha cyclone, I also want you to make, ठीक है इसको मैं पढ़ूंगा, ठीक है, ओके।
यूट्यूब कंटेंट हम डूब गए, हम मारे गए, तभी देखो इट्स काइंड ऑफ एंजॉय। मैं थोड़ा सा अब इसमें टाइम लग जाएगा। श्रुति सौम्या, मैं इसको पढ़ूंगा, ठीक है, अच्छे से। Thank you, no problem sir, आप बिजी हैं इसमें भी आपने, थैंक यू अम्मू सर, आप इतनी जल्दी में क्यों हैं, ये कल ज़रूर बताना। यार मिस्टर विनीत, थोड़ा सा एक मैं बुक पर काम कर रहा हूँ, वो UPSC के लिए है तो उससे रिलेटेड था। Sir please explain about POCSO act, FPI. Komal Maurya, इसको हम बताते हैं, ठीक है, कल। वैसे इसको नोट से देते हैं, थोड़ा शॉर्ट वीडियो बनाया करो मिस्टर आसो। यार शॉर्ट वीडियो UPSC की डिमांड ही है इतनी, न्यूज़पेपर आपको पढ़ना है और आपको पंद्रह मिनट में भी चाहिए, तो ये थोड़ा पॉसिबल नहीं हो पाएगा। आपको बहुत सारे लोग कहते हैं नोट्स भी जो दिक्कत आती है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है, बट UPSC डिमांड है, कुछ बड़ा बनना है तो बड़े सेक्रीफाइस भी आपको करने पड़ेंगे, ठीक है। आज की इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।